Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Jyoti_mehndi_art। So आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज्यादा स्पेशल है मेरे लिए, क्योंकि यूट्यूब पर मेरा फर्स्ट वीडियो है ये वाला, जिसमें मैं आपको सिखाने वाली हूँ कोन को कैसे रोल करना है। जो कि आप इस तरीके के खाली कोन्स देख रहे हैं, इसको आपको कैसे रोल करना है, क्योंकि मेरे पास बहुत ज्यादा डीएम्स आते हैं इंस्टाग्राम पे, और जब भी मैं लाइव जाती हूँ वहां पे मुझसे बहुत बार पूछा जाता है कि मैम आपका कोन जो है वो आप कैसे बनाते हो, कोन रोलिंग हमें सिखा दो, इसका क्या साइज है, आप निडल के साथ कोन बनाते हो या फिर निडल के साथ कोन नहीं बनाते हो, कैसे बनाते हो वो हमें सिखा दो। तो वही चीज मैं आपको सिखाने वाली हूँ। जैसे मैं अपने ऑनलाइन क्लासेस में स्टूडेंट्स को सिखाती हूँ कोन को रोल करना, सेम उसी तरीके से मैं आज आपको कोन को कैसे रोल करना है वो सिखाऊंगी, और ये जो शीट होती है इसकी कटिंग कैसे करते हैं वो भी आपको सिखाऊंगी, और क्या क्या चीजें हमें कुछ बेसिक जो है वो स्टार्टिंग में चाहिए होती हैं कोन को रोल करने के लिए, बहुत बेसिक सी चीजें वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। ओके, सो हमें चाहिए कोन रोल करने के लिए इस तरीके का रैपर, ठीक है। ये आपको किसी भी आपके नियर बाय स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएगा। अगर आपको स्टेशनरी शॉप पे ना मिले तो ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। अगर ऑनलाइन भी ना मिले, आप इंस्टाग्राम पे भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके अकाउंट्स रहते हैं इंस्टाग्राम पे, आप वहां से भी इसको परचेज कर सकते हैं। ये प्री कट भी मिल जाती है, ठीक है, और फुल साइज में भी मिल जाती है। जो इंटरनेशनल लोग हैं उनके वहां पे क्या रहेगा ना, उनको ये रोल में मिलेगा। हो सकता है दो से तीन मीटर का रोल आपको वो मिले, तो इसको आपको कट करना पड़ेगा, ठीक है। बट इंडिया में इजीली अवेलेबल होता है ये वन मीटर की कटिंग में। ओके, तो ये मेरे पास वन मीटर की कटिंग में है, ये हमें चाहिए। इसके अलावा हमें चाहिए इस तरीके का ये टेप डिस्पेंसर, ठीक है। ये इजी रहता है, ठीक है। इससे फटाफट से हम टेप को जो है कट करके फटाफट कोन्स बना सकते हैं। ये मैं यूज करती हूँ क्योंकि ये मुझे बहुत पसंद है। अगर आप आपके पास ये ना हो तो आप इसके बिना भी इसको यूज कर सकते हैं, बट क्या होता है ना, टेप बार बार कट करना पड़ता है तो टाइम वहां पे ज्यादा लगता है। ओके, तो टाइम ज्यादा ना लगे इस तरीके की चीज आप यूज कर सकते हैं। और हमें चाहिए सीजर, सीजर के साथ में अब हमें साथ में ये भी चाहिए स्केल। तो हमें चाहिए होगा इस तरीके का रैपर, ठीक है, जिसमें प्रिंट्स कम हो। ओके, बहुत ज्यादा प्रिंट्स वाला आपको इस तरीके का रैपर नहीं यूज करना है क्योंकि वो ज्यादा मोटा होता है, बहुत मोटा आपको रैपर नहीं यूज करना होता है। ये मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो इसके अलावा आप जो है ट्रांसपेरेंट, मतलब कि जिसमें कोई भी प्रिंट नहीं है, उस तरीके की शीट भी आप यूज कर सकते हैं। रैपर्स ये जो होता है ना, ये आपको आपके नियर बाय किसी भी स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएगा। अगर वहां पे ये आपको ना मिल पाए तो ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा, अमेज़न वगैरह पे आप चेक कर सकते हैं। प्री कट भी इसकी शीट्स मिल जाती हैं। ओके, और इसके अलावा वहां ना मिले तो आप इंस्टाग्राम पे भी, बहुत सारे इंस्टाग्राम पे लोग रहते हैं जो कि ये इस तरीके की शीट्स वगैरह सेल वगैरह करते हैं, तो आप उनसे भी परचेज कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा जो इंटरनेशनल लोग हैं, मतलब कि जो बाहर की कंट्रीज में लोग रहते हैं, उनको ये इजीली नहीं मिल पाता है। उनको क्या होता है ना, या तो ये थोड़ी सी मोटी मिलेगी या फिर अगर मिलेगा तो ये वन मीटर की कटिंग में नहीं होगा, ये आपको दो से तीन मीटर की कटिंग में मिलेगा। तो खुद से मेजरमेंट करके उसमें आपको उस उस शीट को जो है ना आपको कट करना रहता है, ओके। बट क्या होता है ना, जो इंडिया है, इंडिया में ये इजीली अवेलेबल होती है वन मीटर की कटिंग में, ठीक है। तो मैं आपको इसको दिखाऊंगी कि ये कितनी बड़ी होगी अभी इसके थोड़ी देर बाद। ये हमें चाहिए। इसके अलावा इस तरीके का टेप डिस्पेंसर चाहिए। ये बहुत इजी रहता है यूज करने में। इस तरीके से आप फटाफट से टेप्स कट करके इजीली कोन्स बना सकते हैं। और हमें चाहिए इस तरीके की सीजर। सीजर के साथ में हमें स्केल भी चाहिए, ठीक है, ताकि हम जो भी कोन बनाएं उसका साइज मैं आपको बता दूंगी क्या आएगा। और मैं मेजरमेंट करके कभी भी कोन को नहीं बनाती हूँ, डायरेक्ट मैं शीट कट करती हूँ, वो मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है। सो, अब मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी बड़ी है। ये इतनी बड़ी है, ठीक है, काफी लंबी है आगे तक, ओके। ये वन मीटर की कटिंग में मेरे पास ऑलरेडी है, ओके। तो मैं इसको ऐसे फोल्ड कर लूंगी, इसके जो कॉर्नर्स हैं इनको कनेक्ट करना है और इसकी जो ये वाली साइड है इसको आपने करना है कट, ओके। यहाँ पे मैंने इसको ऐसे कनेक्ट किया पूरा और ये वाली साइड को कट करना है। आप इस तरीके की सीजर का यूज कर सकते हैं या फिर जो दूसरे कटर आते हैं नाइफ के जैसा बड़ा वाला कटर रहता है वो भी आप यूज कर सकते हैं, बहुत ही ज्यादा बेस्ट रहता है वो भी। बस आपको ध्यान ये रखना है कटिंग करते टाइम ना यहाँ कट्स नहीं लगने चाहिए, प्रॉपर कटिंग आनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे रख के कटिंग करूंगी। अगर आप ये अकेले कट ना कर पाए तो किसी की हेल्प भी ले सकते हैं कट करने के लिए। मैंने इसको ऐसे रखा, फॉर एग्जाम्पल ये रख लेते हैं यहाँ पर ताकि ये हिले ना, ओके। एंड मुझे इस साइड से करनी है कटिंग, ठीक है। आपको ऐसे रखना और ऐसे कट करते हुए ना बिल्कुल ऐसे कट नहीं करना है इसको जैसे कि हम कपड़ा कट कर रहे हैं, ओके, ऐसा नहीं करना है। बहुत आराम से धीरे धीरे इसको हम ऐसे कट करेंगे। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आए अपने फैमिली मेंबर्स के साथ में, फ्रेंड्स के साथ में, रिलेटिव्स के साथ में, सबके साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना ताकि ये वीडियो ऐसे लोगों के पास पहुंचे जिनको सच में इस तरीके के वीडियोस की नीड है, ओके। क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से या फिर कोई और भी उनके अदर प्रॉब्लम्स रहते हैं उस वजह से सीखना भी चाहें तो नहीं सीख पाते हैं, ओके। तो ये डिटेल में वीडियो है, इसको देख के अगर आप भी कोन रोल कर रहे हो, बनाना सीखा है तो मेरे साथ जरूर शेयर करना। इंस्टाग्राम की आईडी यहाँ पे मैं मेंशन कर दूंगी, वहां पर आप मुझे शेयर कर सकते हैं जो भी आप कोन रोल कर रहे हो, जो भी आपने किया है, हर एक का वहां पे मैं चेक करूंगी कि आपने कोन को कैसे रोल किया है, कहाँ पे आपका मिस्टेक है, वो मैं आपको गाइड करूंगी। ओके, सो अगर आप बना रहे हैं तो टैग करना मत भूलना। चलो अभी इसको करते हैं साइड। इसकी जो फर्स्ट कटिंग है इसको मैं साइड कर दूंगी। सो ये जो है इसको इस तरह फोल्ड करूंगी मैं, ऐसे इक्वल रखना है ऐसे, एंड कट करना स्टार्ट करना है। ये वाली साइड को हम कट करेंगे। और एक चीज मैं आपको और बता देती हूँ, ये जो वन मीटर की कटिंग रहती है इसके अंदर से हमारे सिक्सटीन कोन्स बन जाते हैं इजीली। ओके, तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए ताकि आप कोन्स की कटिंग अच्छे से कर पाए और आपको कम ना पड़े। अब ये वाली चीज जो है ये सेकंड कट हमने किया है, इसको कर देंगे हम साइड, एंड अब ये कटिंग जो है इसको हम दोबारा से करेंगे फोल्ड। ओके, ये किया और इसकी ये वाली साइड को अगेन हमने कनेक्ट किया एंड कट करना है। ये हो गया। इसके बाद ये वाली जो शीट है इसको साइड करना है एंड ये हमारी होगी लास्ट कटिंग। ओके, इसको कट करने के बाद मैं आपको ये शीट की क्या साइज आई है वो आपको बताऊंगी। यहाँ पे रखा है ऐसे एंड कट करना है। ये हमारा फाइनल कट है, ऐसे रखा एंड कट कर दूंगी मैं इसको और आपको इसका साइज बताऊंगी कि ये मेरा क्या आया है। इसी तरीके से मैं शीट को करती हूँ कट। ओके, आप बहुत सारी शीट एक साथ रख के भी कट कर सकते हो, बट आपको ध्यान ये रखना है कि साइड साइड में कट्स ना लगे। आप देख रहे हो कितना एकदम कटिंग अच्छे तरीके से प्रॉपर हुई है। तो ये हमारा लास्ट कट है। ओके, तो ये एंड में आपके पास दो शीट्स इस तरीके की आ जाती हैं। अब मैं आपको इसका मेजरमेंट करके बताती हूँ क्या इसका साइज आया है। तो ये जो शीट हमने कट करी थी इसका जो साइज है वो मैं आपको बताती हूँ। इसकी जो विड्थ है, ठीक है, वो मेरी आई है सिक्स सिक्स पॉइंट फाइव से थोड़ा सा ज्यादा है। ओके, अगर सेवन भी आ जाती है तो चल जाता है, बट सेवन से बहुत ज्यादा आपकी नहीं आनी चाहिए, या तो सिक्स पॉइंट फाइव या फिर आपकी सिक्स। ओके, क्योंकि शीट्स की जो कटिंग वगैरह रहती है ना वन मीटर के हिसाब से थोड़ी बहुत ऊपर नीचे भी होती है, तो ये कटिंग वाला जो साइज है ये थोड़ा बहुत आपका ऊपर नीचे जा सकता है। ओके, एंड इसकी जो अदर साइड है ये वाली, ये मेरी आई है प्रॉपर फाइव तो नहीं है बट फाइव आ जाती है। ठीक है, ये फाइव से थोड़ी सी कम है। आप इसको ना लिख लेना साइड में कि आ, मतलब कि जो भी चीजें मैं आपको गाइड कर रही हूँ ना इसको आप साइड में लिख लेना, क्योंकि कई बार शीट्स की कटिंग ना अलग आती है। ओके, तो मैं इसके अलावा मेरे पास जो दूसरी कटिंग है वो भी आपको दिखाऊंगी, उसका साइज क्या आ रहा है। तो फाइव और सिक्स पॉइंट फाइव भी अगर आपकी आ जाए या सेवन भी आ जाए कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, ठीक है। एक साइड थोड़ी लंबी रहती है एंड दूसरी साइड थोड़ी छोटी ही रहती है, ठीक है। विड्थ इसकी लंबी होनी चाहिए एंड ये वाला जो हाइट है ये इसकी छोटी होती है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर कुछ सैंपल्स मेरे पास रखे हुए थे शीट्स के, तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो, ये एकदम लाइट प्रिंट वाली शीट है, ओके, एंड बारीक है उसके ऊपर प्रिंट्स, एंड कुछ एक ये है, एंड जो ये वाली है ये एकदम प्लेन है, ओके। तो मैं इसका आपको साइज करके बताती हूँ कि क्या आ रहा है। थोड़े बहुत पॉइंट्स का ऊपर नीचे हो सकता है, बट इतना भी अगर आपका आ जाएगा तब भी आप कोन रोल कर सकते हो, आपका कोन अच्छा ही बनेगा, ओके। तो हम एक बार इसको देख लेते हैं, देन फिर इसके बाद हम कोन रोलिंग स्टार्ट करेंगे, ओके। चलो अभी यहाँ पे देखते हैं ये कितने इंचेस का आ रहा है, इसकी विड्थ कितनी आ रही है, ये सेवन इंचेस के करीबन, ओके। एंड जो इसकी हाइट है वो कितनी आ रही है, हाइट फाइव से एक दो पॉइंट कम है, ओके। बट कभी कभार कई शीट्स में फाइव भी आ जाता है एंड सेवन भी पूरा आ जाता है, तो कोई भी दिक्कत नहीं है, तब भी हम इस शीट से काम कर सकते हैं। तो अब हम कोन रोलिंग करना देखते हैं कि कोन को कैसे रोल करना है। अब हम स्टार्ट करेंगे कोन को रोल करना, बट रोल करने से पहले मैं आपको ये भी बता दूंगी कि ज्यादातर मिस्टेक्स कहाँ पर आ, मेरे स्टूडेंट्स जो हैं, मैंने कई बार जो देखा है उन्हें करते हुए अपने एक्सपीरियंस से, वो चीज़ आपको गाइड करूंगी, ठीक है। पहले आपको गलतियां बता दूंगी, क्या गलतियां आपको नहीं करनी है और परफेक्ट तरीके से कैसे आपको कोन बनाना है वो आपको समझाऊंगी, ठीक है। सबसे पहले तो ना कई बार क्या करते हैं स्टूडेंट्स या फिर और भी बहुत से लोग होते हैं जो नए नए इस फील्ड में आए हैं, जो जस्ट अभी बनाना सीख ही रहे हैं, तो वो क्या करते हैं ना, वो कोन को कुछ इस तरीके से रोल करते हैं ऐसे। ये पूरा रोल भी नहीं होता, ऐसे कर लेंगे रोल, मतलब कि ऐसे करा कुछ इस तरीके से, ऐसे रोल करके ना इतने बड़े बड़े कोन बना लेते हैं ऐसे, और टिप भी नहीं देखते हैं, आगे की टिप जो है वो बंद भी हो जाती है, और इस तरीके से ना मतलब कि ऐसे टिप बंद कर ली, आगे से ऐसे कोन रोल करा और टेप लगा दी। तो इतने मोटे कोन का हमको यूज नहीं करना होता है, ठीक है। या फिर बहुत बड़े बड़े कोन्स नहीं बनाने हैं। अगर हम इसके अंदर मेहंदी भरेंगे ये बहुत ही ज्यादा हैवी हो जाएगा, ओके। तो हमारा जो काम होता है ना वो बहुत बारीकी वाला होता है, तो लंबे टाइम तक इसको ऐसे होल्ड करके काम कर पाना पॉसिबल नहीं होता है, हाथ भी पेन करने लग जाएगा, और जब मेहंदी आधी इसमें से खत्म हो जाएगी तो ये वन साइड में एक डायरेक्शन में इस तरीके से मुड़ जाता है, ठीक है। तो ये चीज आपको नहीं करनी है बिल्कुल भी। अब बात करते हैं कि इसके अलावा और क्या मिस्टेक्स करते हैं। कोन को रोल तो कर रहे हैं ऐसे, इसको ना ऐसे अंदर ही अंदर रोल कर रहे हैं और इसके बिल्कुल किनारे से पकड़ लेते हैं, ठीक है। इस तरीके से ऐसे रोल करते हैं, रोल होता नहीं है, इसको ऐसे ऐसे रोल करते हुए जाते हैं फिर, और बार बार इसी को अंदर ही अंदर ऐसे ऐसे घुमाते रहते हैं। तो ये चीजें आपको नहीं करनी है, ओके। ऐसे ऐसे पकड़ के रोल करते हैं। सिंपल सी आपको एक चीज देखनी है इसके अंदर, ठीक है। जो इसकी ये विड्थ वाली साइड है, ओके, मतलब कि ये कितने इंचेस था, ये वाली साइड इसकी थी सेवन इंचेस के करीबन, थोड़ा सा कम था सेवन से। तो ये वाली साइड पे मैं रखूंगी फिंगर्स, अपने राइट हैंड की फिंगर्स को, राइट नहीं सॉरी लेफ्ट हैंड की फिंगर्स को ऐसे रखा, फोर फिंगर्स यहाँ पर, यहाँ पर आपको थंब रखना है, ओके। अब क्या करना है, जो हमारा कोन है ना वो हमारी फिंगर के साइज का होना चाहिए, मतलब कि हमें स्लिम कोन, पतले कोन चाहिए तो फिंगर के साइज का होना चाहिए। बहुत ध्यान से इस चीज को देखना। फिंगर मेरी यहाँ पर है, ठीक है, फिंगर अंदर है, थंब यहाँ पर है, ओके। ये किया। अब ये वाली फिंगर्स को ना कई लोग ना इसको ऐसे ही ऐसे रोल करते हैं, इसको बाहर ही नहीं लेके जाते, तो इसको सपोर्ट मिलेगा ही नहीं रोल करने के लिए। तो ये वाला जो राइट हैंड की फिंगर्स रहती हैं, ये थ्री फिंगर्स, इनको आपको बाहर की तरफ लेके जाना है इस तरह से, ताकि ये हाथ को सपोर्ट करें ऐसे, ओके। तो अब क्या करना है, ऐसे पकड़ा, इसको करना है आगे की तरफ रोल। ध्यान रखना है कि ये जो फिंगर यहाँ पे रखी है ना, इसी के साइज का ये रोल हो आगे की तरफ, ओके। तो यहाँ पर ऐसे रोल किया, जैसे आप ऐसे रोल करोगे इस साइड से, लेफ्ट साइड से आपको ऐसे पकड़ना है, बिल्कुल ये किनारे से नहीं पकड़ना, थोड़ा सा ऊपर से ऐसे होल्ड करना है, ओके। ये किया। अब देखो ये अंदर की तरफ रोल ही रहेगा, ये रोल ओपन नहीं होगा, ये जो रोल है, क्योंकि यहां से मैंने टाइट पकड़ा हुआ है, ओके। अब ये वाली सारा हाथ की जो फिंगर्स हैं, फोर फिंगर्स, ये बाहर, थंब अंदर, ओके। और इसको ऐसे आप ड्रैग करोगे ना तो आपके कोन स्लिम बनेंगे, जो एक्स्ट्रा शीट होती है वो बाहर आ जाती है। ऐसे रखा, अभी मैं इसको ऐसे करूंगी ताकि मेरे थंब का साइज ले ले। देखो अभी लूज है, ऐसे किया, ये नीचे से दिख रहा है ना, सरका रही हूं मैं इसको आगे की तरफ, एंड then आपको इसको रोल करना है। रोल किया, होल्ड कर लिया, देन अगेन इसको आगे की तरफ रोल करेंगे, यहां से होल्ड करना है। धीरे धीरे ऐसे ही आगे की तरफ रोल करते हुए जाना है। ड्रैग करते रहोगे ना ऐसे तो स्लिम बनता रहेगा आपका कोन थंब के साइज का। देखो अभी ये थंब के साइज का है, ओके। आगे ध्यान रखना है कि आपको टिप बंद नहीं करनी है, टिप हम बाद में एडजस्ट करेंगे, पहले हम इसको रोल करेंगे। और आप मुझे ये भी बताना कमेंट्स में कि आपको और किन टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस देखने हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर, और क्या नेक्स्ट वीडियो मैं निडल के साथ में बनाऊं, मतलब कि जो कोन है वो निडल का यूज करते हुए बनाऊं, क्योंकि अभी तो मैं विदाउट एनी निडल बना रही हूँ, आपको कैसे टिप बनानी है वो भी समझाऊंगी।
तो कमेंट्स करके ज़रूर बताना और वीडियो कैसा लग रहा है ये भी बताना, अपना बहुत ज़्यादा प्यार दे देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिल जाए और भी ज़्यादा वीडियोस बनाने के लिए। ओके, चलो, तो आपने ये देखा ये एकदम स्लिम बना है कोन। इसको आपने और स्लिम करना है तो क्या करोगे, जो हमारा राइट हैंड की छोटी वाली फिंगर होती है ना, आप लेफ्ट ही हो या राइट ही हो, दोनों में से किसी भी हैंड की ये वाली फिंगर से आप कर सकते हैं इसको ऐसे ड्रैग। तो यहाँ इसको रखा, ऐसे करोगे तो देखो ये एक्स्ट्रा शीट आ गई ना बाहर। ऐसे करेंगे एक्स्ट्रा शीट बाहर आ गई तो ये आगे की तरफ निकाल लो। बन गया स्लिम कोन। छोटी वाली फिंगर ही इसके अंदर जा रही है और थंब बस यहीं अटकना चाहिए। ओके, तो ये तो अभी हमने कर लिया रोल। अभी आपको दिख रहा होगा टिप मोटी है, ये देखो यहाँ पे शायद ये आपको दिखे, एक सेकेंड, अभी ये शायद आपको दिखाई दे रही होगी कोन की जो टिप है काफी मोटी है। हमें इसे एडजस्ट करना है, ठीक है, इसको थोड़ा सा पतला करना है। जो इसकी फर्स्ट लेयर होती है ना, उसको पीछे की तरफ खींचोगे, मतलब कि ऐसे लेके आओगे इस तरीके से, ऐसे खींचोगे पीछे की तरफ तो टिप पतली होगी, उसको ऐसे आगे की तरफ सरकाओगे तो टिप मोटी होगी। ओके, पहले मैं आपको टिप को मोटी करके दिखाती हूँ। नीचे की तरफ किया, ये देखो मोटी हो गई। पीछे की तरफ खींचूंगी इसको तो ये स्लिम हो जाएगी, टिप एकदम पॉइंटेड बनेगी। देखो टिप का ना ऐसा नहीं है जिस साइज में मैं काम कर पा रही हूँ आप भी उसी साइज में काम कर पाओ। ओके, तो आप पांच से दस कोन ऐसे बनाओ अलग अलग टिप के। ओके, और फिर हर एक टिप के अंदर मेहंदी भर के, हर एक हर एक टिप नहीं सॉरी, हर एक कोन के अंदर आप मेहंदी भर के काम करके देखो आपको क्या फिनिशिंग चाहिए, किस तरीके के काम के लिए आपको कोन चाहिए, वो करके देखो, तब आपको अपने लिए पता चलेगा कि आपको कौन सी टिप चाहिए। ओके, सो टिप अभी समझ में आया हमको कैसे बनानी है इसकी। अभी ये ना मोटी है टिप, ओके, मुझे इससे भी पतली चाहिए। ये इसमें प्रॉपर दिख नहीं रहा है, शायद ऐसे आपको दिखे, एक सेकेंड, सी इतनी पतली है ये। अभी मुझे इससे थोड़ा सा और पतला इसको करना है, एक बार मैं देख लेती हूँ। थोड़ा सा और इसको स्लिम करेंगे, टिप थोड़ी सी और पतली करी और ये आ गया साइज जो साइज मैं यूज करती हूँ। काफी पतला है ये, वीडियो में शायद ना दिखे आपको इतना। एक सेकेंड, इसको थोड़ा सा ऊपर से पकड़ती हूँ, ये साइज है। ओके, अब आपको क्या करना है, अब सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है यहाँ से टेपिंग करने में, राइट। तो क्या होता है ना, कई बार कई लोग क्या करते हैं मिस्टेक्स, ओके, बिल्कुल ना इतने पोर्शन में यहाँ पे टेप लगा देते हैं और यहाँ पे बहुत सारी लेयर बना देते हैं। तो टेप के बहुत सारे लेयर आपको बिल्कुल टिप के यहाँ पास में नहीं बनाने होते हैं, आपको बिल्कुल थोड़ी सी टेप लेनी होती है और इस पोर्शन में इतने हिस्से में ही बस लगानी होती है, बिल्कुल यहाँ नहीं लगानी, और बहुत सारे लेयर्स नहीं बनाने होते हैं, ठीक है। तो ये मैंने अभी क्या किया, इसको मैंने अपने लेफ्ट हैंड में ऐसे होल्ड किया है, ऐसे किया, और अब मैं टेप का यूज करूंगी। ध्यान रखना है थोड़ी सी ही टेप आपको चाहिए। टेप को ना ऐसे फिंगर की टिप पे ले लो। कई बार क्या होता है ना, कभी इस हाथ में पकड़ रहे हैं, कभी इस हाथ में पकड़ते हैं, तो इतने में टेप ना ये खराब हो जाती है। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, आपने ऐसे टेप कट किया, ये आपकी फिंगर टिप पे आ गई टेप। अभी खैर नेल एक्सटेंशन और रखे हैं, इस वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी मुझे। इसको ना यहाँ पे बस ऐसे रखो और टच करके बस ऐसे फिंगर रिमूव कर लो। बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से टेप लग जाती है। देखो मैं अभी आपको करके दिखाती हूँ, थोड़ा सा जूम कर देते हैं। सी, यहाँ रखा इस तरीके से, ऐसे हो गया रिमूव। इजी है ना करना। अब इसको हम ऐसे होल्ड करेंगे, ये वाली फिंगर्स से ऐसे टच में रखना है ताकि ये अच्छे से टेप चिपक जाए। अब यहाँ से पकड़ा, इसको धीरे धीरे रोल करो और टेप लगाने से पहले देख लेना कि टिप बंद ना हुई हो। ओके, ओपन टिप रखनी है, टिप बंद कर दोगे बाद में कट करोगे तो क्या होगा, जब मेहंदी डालोगे ना तो वो टिप के आसपास ही गोल गोल मेहंदी चिपकती रहेगी। ओके, तो हम अब इसको आगे की तरफ करेंगे रोल। फिंगर्स का सपोर्ट रखना है यहाँ पे, और ये हमारा कोन बनके हो गया है रेडी। ओके, तो आपने भी अगर कोन मेरे साथ साथ बना लिया है, मेरे साथ जरूर शेयर करना, इंस्टाग्राम पे जरूर मुझे टैग करना। ओके, और इसमें एक चीज का और ध्यान रखना है आपको। देखो वैसे मैं तो और ज्यादा टेपिंग नहीं करती हूँ, बट आप यहाँ पे ना एक लेयर दिखाई दे रही होती है इस पॉइंट पे ना, इधर यहाँ पे भी आप टेप लगा सकते हैं, इस पॉइंट पे इधर, ठीक है। ये इस तरीके से प्रॉपर बन गया। और अब आपको एक चीज और दिखाती हूँ, आपको इसका साइज ना, आपको क्या ध्यान रखना है, आपके हाथ से बड़ा कोन नहीं होना चाहिए।
सी, आपके हाथ से बड़ा कोन नहीं होना चाहिए, बहुत बड़ा अगर कोन यूज करोगे ना आप उसको हैंडल नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये देखो अभी सिर्फ फिंगर के साइज का, आप यहाँ देखोगे ना एकदम प्रॉपर पूरा नजर आ रहा है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से कोन रोल करना है और कोन को, कोन के अंदर मेहंदी भर के इसको पैक कैसे करना है ऊपर से, ये मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। और वो वीडियो कब अपलोड होगा, किस डे पे अपलोड होगा, इंस्टाग्राम पे उसकी सारी डिटेल्स मैं डाल दूंगी। और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना ना भूलें। आपको और भी ज्यादा डीप डिटेल में सीखना है मेहंदी लगाना तो आप मेरी ऑनलाइन क्लासेस के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। आपको बाकी की डिटेल्स सारी जो भी चाहिए क्लासेस से रिलेटेड वो आपको आप मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज करेंगे, वहां से आपको मिल जाएगी। Okay, thank you so much video देखने के लिए एंड हम अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.